अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome to Law Wits. आज हम डिस्कस करेंगे श्योरिटी के राइट्स। जैसे कि हम कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी पढ़ रहे हैं और इसकी पहले वाली वीडियोस में हमने डिस्कस किया कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी है क्या, उसके साथ उसको डिफ्रेंशिएट किया कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी से और गारंटी की kinds and how to revoke it, ये हमने डिस्कस किया। आज हम डिस्कस करेंगे कि राइट्स क्या हैं उस श्योरिटी की जो वन ऑफ the parties है एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में। तो जो राइट्स हैं श्योरिटी के वो Contract Act eighteen seventy two के section one forty one, one forty, one forty five and one forty six and one forty seven में बताए गए हैं। तो सबसे पहले राइट्स ऑफ श्योरिटी को यहाँ पर तीन तरह से बताया गया है कि श्योरिटी के राइट्स अगेंस्ट the creditor क्या होगा and against the principal debtor and lastly against the co sureties surety के राइट्स क्या क्या होंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि राइट्स अगेंस्ट the creditor क्या होगा, जो कि सेक्शन वन फोर्टी वन में बताए गए हैं। सेक्शन वन फोर्टी वन कहता है कि श्योरिटी एलिजिबल है किसी भी बेनिफिट के जो क्रेडिटर के पास है, चाहे उसके पास वो नॉलेज उसकी है या नहीं है। मतलब कि अगर क्रेडिटर के पास कोई ऐसी सिक्योरिटी रखवाई थी एक प्रिंसिपल डेटर ने और उसकी नॉलेज श्योरिटी को नहीं थी, उसके बावजूद भी वो यहाँ पर राइट रखता है कि जो भी सिक्योरिटी क्रेडिटर के पास है तो वो ले उसे। मिसाल के तौर पर एक क्रेडिटर जो है और प्रिंसिपल डेटर के दरमियान एक कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। प्रिंसिपल डेटर क्रेडिटर के पास जाता है लोन लेने के लिए। क्रेडिटर जो है वो कहता है इसकी गारंटी कौन लेगा, तो यहाँ पर एक तीसरा बंदा आ जाता है जो श्योरिटी पर्सन है, वो गारंटी ले रहा होता है। लेकिन क्रेडिटर प्रिंसिपल डेटर को कहता है कि मैं सिर्फ इस श्योरिटी बंदे की जो है वो गारंटी नहीं मान सकता, उसके साथ साथ मुझे कुछ सिक्योरिटी भी रखवाओ। मतलब कि सिक्योरिटी में कोई भी चीज़ आ सकती है, कोई भी कीमती चीज़ या किसी जगह के डॉक्यूमेंट्स आ सकते हैं, वो गोल्ड रखवा सकते हैं, कोई भी कीमती चीज़। तो बैंक जो यहाँ पर क्रेडिटर है वो कहता है कि मैं आपको लोन दूंगा, चाहे आप मुझे एक बंदा भी ला के दे रहे हैं जो आपकी श्योरिटी ले रहा है, लेकिन इसके साथ साथ मैं चाहता हूँ कि आप मुझे मेरे पास कोई सिक्योरिटी भी रखवाएँ। तो यहाँ पर अगर प्रिंसिपल डेटर जो श्योरिटी है उसको तो लाया ही है, उसके साथ साथ श्योरिटी को बताए बगैर अगर क्रेडिटर को कोई क्या दे देता है, यहाँ पर अपनी कोई सिक्योरिटी में कोई गोल्ड दे देता है और उसके बारे में अगर श्योरिटी को पता भी नहीं है, और फ्यूचर में यहाँ पर प्रिंसिपल डेटर डिफ़ॉल्ट करता है, पे बैक नहीं करता लोन को, तो जो क्रेडिटर है वो किससे निकलवा लेता है, वो श्योरिटी पर्सन से यहाँ पर अपना जो है वो डिफ़ॉल्ट होता है, तो वो श्योरिटी पूरी कर लेता है इस कॉन्ट्रैक्ट को। लेकिन यहाँ बात आती है कि वो सिक्योरिटी जो क्रेडिटर के पास थी वो वापस प्रिंसिपल डेटर के पास जाएगी या सिक्योरिटी जो श्योरिटी है उसके पास। तो यहाँ पर one forty one section contract act eighteen seventy two का कहता है कि अगर कोई भी क्रेडिटर ने क्रेडिटर के पास कोई भी सिक्योरिटी रखी गई थी, प्रिंसिपल डेटर ने रखवाई थी, तो और फ्यूचर में प्रिंसिपल डेटर अगर जो है वो डिफ़ॉल्ट करता है और श्योरिटी पर्सन उसे पे बैक करता है, तो यहाँ पर श्योरिटी पर्सन का राइट है कि जो जो भी सिक्योरिटी क्रेडिटर के पास रखवाई थी वो भी वो ले। यहाँ पर प्रिंसिपल डेटर को वो सिक्योरिटी नहीं मिलेगी कि अगर उसने कोई गोल्ड या कुछ भी रखवाया था, उसने डिफ़ॉल्ट किया है और उसके बदले में किसने पे किया है, श्योरिटी पर्सन ने, तो जो सिक्योरिटी मिल वापस मिलनी है वो भी श्योरिटी पर्सन को ही मिलेगी। ये सेक्शन वन फोर्टी वन कहता है। अब वो सिक्योरिटी में कोई भी चीज़ हो सकती है, ठीक है। इसके बाद second right against the principal debtor है श्योरिटी का, कि प्रिंसिपल डेटर के अगेंस्ट में क्या राइट्स हैं श्योरिटी के। तो ये सेक्शन दो सेक्शन से बताए गए हैं, वन फोर्टी और वन फोर्टी फाइव में इस राइट के हवाले से। तो सबसे पहला राइट जो वन फोर्टी सेक्शन बताता है वो कहता है right of subrogation. Right of subrogation का मतलब ये है कि जैसे कि एक हमने पढ़ा है कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में तीन तरह के कॉन्ट्रैक्ट्स हो रहे होते हैं, एक क्रेडिटर और प्रिंसिपल डेटर के दरमियान, एक प्रिंसिपल डेटर और फिर उसके बाद श्योरिटी के दरमियान, फिर लास्टली होता है श्योरिटी एंड क्रेडिटर के दरमियान, ठीक है। हमने इस तरह से पढ़ा है। तो यहाँ पर वन फोर्टी राइट जो बताता है, सेक्शन वन फोर्टी में जो राइट बताया गया है वो सब्रोगेशन का है, जिसका मतलब ये है कि जैसे कि मिसाल के तौर पे क्रेडिटर ने जो प्रिंसिपल डेटर है उसने डिफ़ॉल्ट कर दिया और क्रेडिटर ने अब किससे पैसे निकलवा लिए, अपने जो निकलवाने थे वो श्योरिटी से निकलवा लिया। यहाँ पर तो कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया किसका, प्रिंसिपल डेटर एंड क्रेडिटर का, ठीक है, और क्रेडिटर और श्योरिटी का भी, क्योंकि क्रेडिटर ने अब श्योरिटी से पैसे जो हैं वो निकलवा लिए हैं। लेकिन जो थर्ड कॉन्ट्रैक्ट है वो अभी भी यहाँ पर है, वो किसका, वो प्रिंसिपल डेटर एंड श्योरिटी का। तो राइट्स ऑफ सब्रोगेशन कहता है कि जब पेमेंट हो जाए डेप्ट की, जो क्रेडिटर ने डेप्ट की थी वो पेमेंट दे दे श्योरिटी, तो फिर तमाम राइट्स जो क्रेडिटर के पास थे उस टाइम पे, जब क्रेडिटर के पास ये राइट था कि जो प्रिंसिपल डेटर ने अगर डिफ़ॉल्ट किया है तो वो पैसे निकलवा सकते हैं श्योरिटी से, तो यहाँ पर जो क्रेडिटर वाली ये तमाम राइट थे वो किसके पास ट्रांसफ़र हो जाएंगे, श्योरिटी के पास, जब श्योरिटी ने उस डिफ़ॉल्ट को पे बैक कर दिया है। कि अब श्योरिटी के पास ये राइट है कि उसने अपना जो उसने प्रॉमिस किया था कि मैं श्योरिटी लूँगा, डिफ़ॉल्ट करेगा तो मैं पैसे दे दूँगा, वो दे दिए हैं, तो अब श्योरिटी के पास ये राइट है कि वो सू कर सकता है प्रिंसिपल डेटर को कि मैंने तुमने जो वादा किया था उसके हिसाब से मैंने पैसे भर दिए, अब तुम मेरे पैसे निकालो, ठीक है। तो ये वाला जो राइट है उसे राइट ऑफ सब्रोगेशन कहते हैं। मतलब कि जो तमाम राइट्स एज अ क्रेडिटर उसके पास थे कि अगर प्रिंसिपल डेटर ने डिफ़ॉल्ट किया तो वो श्योरिटी से मांग सकता था, उसे सू कर सकता था डायरेक्टली। तो जब श्योरिटी ने पे बैक कर दी, अब श्योरिटी के पास तमाम क्रेडिटर वाले राइट्स हैं, वो किसको सू कर सकता है डायरेक्टली टू प्रिंसिपल डेटर कि वो उसे अब पे बैक करे।
ठीक है, तो इस राइट को कहते हैं राइट ऑफ सब्रोगेशन, जो सेक्शन वन फोर्टी में बताए गए हैं। इसके बाद right against the principal debtor है राइट ऑफ इंडेमनिटी का, जो कि सेक्शन वन फोर्टी फाइव में बताया गया है। हर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में एक इम्प्लाइड प्रॉमिस होता है जो कि प्रिंसिपल डेटर करता है श्योरिटी से कि वो इंडेमनीफाई करेगा उसे। जैसे कि हमने कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी में पढ़ा है कि इंडेमनिटी कहते किसे हैं। अगर आपने इसे समझना है तो मैं इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स डाल देती हूँ, जिससे आपको समझ आ सकेगा कि राइट ऑफ इंडेमनिटी है क्या under the contract of indemnity और किस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी भी आता है। तो यहाँ पता चलता है, सेक्शन वन फोर्टी फाइव बताता है कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी भी इंक्लूड है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में। किस तरह कि प्रिंसिपल डेटर जो है वो यहाँ पर इम्प्लाइडली प्रॉमिस करता है श्योरिटी को कि वो इंडेमनीफाई करेगा, क्योंकि यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में पता नहीं होता कि जो प्रिंसिपल डेटर है वो डिफ़ॉल्ट करेगा भी या नहीं, वो सिर्फ सामने वाले बंदे से अपनी गारंटी मांग रहा होता है कि अगर उसने डिफ़ॉल्ट किया तो वो उसे पे करेगा, अगर नहीं किया तो नहीं करेगा। इसीलिए यहाँ पर राइट ऑफ इंडेमनिटी है श्योरिटी का अगेंस्ट the principal debtor, ऐसे कि जब प्रिंसिपल डेटर डिफ़ॉल्ट कर देता है और जो श्योरिटी पर्सन है वो उसे पे बैक कर देता है उसके डिफ़ॉल्ट को, तो यहाँ पर श्योरिटी का यहाँ राइट है कि वो प्रिंसिपल डेटर को कहे कि मुझे अब इंडेमनीफाई करो, कंपनसेट करो, क्योंकि मैंने जो अपना वादा किया था कि तुमने अगर डिफ़ॉल्ट किया अगेंस्ट the creditor तो फिर मैं पे बैक करूँगा, मैंने वो कर दिया है, तो अब यहाँ पर तुम मुझे इंडेमनीफाई करोगे, कंपनसेट करोगे। वो सारी डेप्ट जो भी श्योरिटी पर्सन ने जो है भरी है किसके अगेंस्ट, इसके लिए, प्रिंसिपल डेटर के लिए। तो ये सेक्शन वन फोर्टी फाइव में बताया गया है राइट ऑफ इंडेमनिटी श्योरिटी का। इसके बाद तीसरा जो श्योरिटी का राइट है वो अगेंस्ट the को श्योरिटीज़ है, और ये दो तरह से हो सकते हैं, और ये सेक्शन वन फोर्टी सिक्स और वन फोर्टी सेवन में बताए गए हैं कि किस तरह से दो तरह से हो सकते हैं। अच्छा, तो जो श्योरिटी है वो को श्योरिटीज़ भी हो सकती हैं, मतलब कि एक से ज़्यादा श्योरिटी पर्सन भी हो सकते हैं कि प्रिंसिपल डेटर जो है वो सिर्फ एक को नहीं, एक से ज़्यादा लोगों को भी रिक्वेस्ट कर सकता है कि आप मेरी श्योरिटी दें क्रेडिटर को। It means यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में मोर देन वन भी को श्योरिटीज़ हो सकते हैं। ठीक है, तो जो को श्योरिटीज़ हैं उसके अगेंस्ट क्या राइट है एक श्योरिटी पर्सन का, अगेंस्ट अनदर को श्योरिटी क्या राइट है, वो यहाँ बताया गया है सेक्शन वन फोर्टी सिक्स में एंड सेक्शन वन फोर्टी seven में। सेक्शन वन फोर्टी सिक्स कहता है कि राइट टू कंट्रीब्यूट इक्वली, कि अगर एक या दो बंदे जितने भी को श्योरिटीज़ हैं उन्होंने एक ही डेप्ट के लिए जॉइंटली या सेवरली एक मतलब प्रॉमिस किया है कि हम कंट्रीब्यूट जो करेंगे वो इक्वली कंट्रीब्यूट करेंगे, तो यहाँ पर उन पे लाजिम है कि वो इक्वली ही कंट्रीब्यूट करें। जैसे मिसाल के तौर पे एक तीन बंदे हैं, तीन बंदों ने गारंटी दी है एक प्रिंसिपल डेटर की, जिसने लोन लिया है क्रेडिटर से थ्री थाउजेंड का, ठीक है, और अगर वो फ्यूचर में जाकर डिफ़ॉल्ट करता है तो जो तीनों को श्योरिटीज़ हैं उन पर लाजिम है कि पर पर पर्सन वो वन थाउजेंड जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करें। अब मैंने यहाँ पर थ्री थाउजेंड की एग्जांपल दी है, किसी भी तरह हो सकता है, जितने का भी उसने लोन लिया, जितने का भी जो भी लोन के अलावा कोई भी चीज़ ली हो और उसकी जो भी जो लाइक प्राइस हो उसके हिसाब से जो है वो इक्वली कंट्रीब्यूट करेंगे कौन, ये सारे को श्योरिटीज़, अगर ये बात पहले से ही कॉन्ट्रैक्ट में थी तो। ये सेक्शन वन फोर्टी सिक्स बताता है कि एक श्योरिटी का किस तरह से दूसरे श्योरिटी पर यहाँ पर राइट है कि वो इक्वली कंट्रीब्यूट करें, और अगर किसी वजह से एक बंदा ज़्यादा कर देता है तो वो बाद में दूसरे से मांग सकता है, ठीक है। इसके बाद वन फोर्टी सेवन कहता है कि लाइबिलिटी ऑफ को श्योरिटीज़ के बारे में बताता है। पहले राइट बताया गया है कि राइट है उनका कि एक इक्वली कंट्रीब्यूट करें। उसके बाद वन फोर्टी सेवन में बताया गया है कि लाइबिलिटी होगी को श्योरिटीज़ की कि अगर अगर उन्होंने डिफरेंट सम्स में वो बाउंड हैं, मतलब कि मिसाल के तौर पे तीन अगर श्योरिटीज़ हैं, एक ने कहा है कि मैं सिर्फ जो है वन थाउजेंड तक की आपको अगर आप डिफ़ॉल्ट करो तो पे बैक करूँगा, दूसरा कहता है कि मैं आपको ट्वेंटी थाउजेंड तक की कर सकता हूँ, तीसरा कहता है कि मैं आपको फोर्टी थाउजेंड तक की कर सकता हूँ। अगर इस तरह का वो फ्यूचर के लिए कहते हैं कि इस जो है सम के अंदर अंदर ही मैं आपको अगर आपने कल को डिफ़ॉल्ट किया तो मैं पे बैक करूँगा, अगर इस तरह से श्योरिटीज़ कह देते हैं डिफरेंट सम्स में, किसी का कोई है किसी का कोई सम है, तो उसके हिसाब से ही उनकी लाइबिलिटी है कि वो पे बैक करें। इसके लिए हम कुछ इलस्ट्रेशंस देख लेते हैं जो Contract Act में हैं। जैसे कि पहली है ए बी एंड सी, ये को श्योरिटीज़ हैं फॉर डी, मतलब जो principal debtor है उसके लिए ये तीन जो है वो A B and C co sureties हैं और वो डिफरेंट डिफरेंट सम्स के डिफरेंट बॉन्ड्स में आते हैं। जैसे कि ए कहता है कि मैं टेन थाउजेंड तक के जो है वो आप अगर डिफ़ॉल्ट करेंगे तो पे, पे बैक करूँगा, ठीक है, जबकि बी कहता है कि ट्वेंटी थाउजेंड तक के और सी कहता है फोर्टी थाउजेंड तक का, ठीक है, कि अगर डी ने डिफ़ॉल्ट किया तो मैं इसके अंदर अंदर तक ही आपको पे बैक करूँगा, मतलब इस प्रोपोर्शन में। और होता क्या है कि डी जो है वो डिफ़ॉल्ट करता है थर्टी थाउजेंड के अंदर अंदर तक। अगर डी थर्टी थाउजेंड के अंदर अंदर ही डिफ़ॉल्ट करता है तो यहाँ पर जैसे कि ए बी एंड सी ने अलहदा अलहदा से अपनी डिफरेंट जो है वो सम्स के हिसाब से बॉन्ड्स किए थे, कहा था कि हम इसके अंदर ही जो है वो इसी प्रोपोर्शन के हिसाब से आपको पे बैक करेंगे। तो यहाँ पर अगर डी ने थर्टी थाउजेंड किए हैं तो यहाँ एक बंदा पर पर्सन टेन थाउजेंड जो है वो लाइबल है कि पे करे। ए वन टेन थाउजेंड करेगा, बी भी टेन थाउजेंड करेगा और सी भी टेन थाउजेंड, ठीक है। इस तरह से ही दूसरी इलस्ट्रेशन देख लेते हैं जिसमें ए बी एंड सी यहाँ पर भी तीनों को श्योरिटीज़ हैं अगेंस्ट the D, और यहाँ ए ने जो है वो आ, कितनी पेनल्टी रखी है टेन थाउजेंड, बी ने ट्वेंटी थाउजेंड एंड सी ने फोर्टी थाउजेंड। और यहाँ पर डी डिफ़ॉल्ट करता है फोर्टी थाउजेंड की, पहले उसने किया था थर्टी थाउजेंड तो टेन थाउजेंड ईच को लग गए थे पूरे, मतलब ईच पर्सन जो है वो टेन टेन उन्होंने ले लिए थे कि वो पे करेंगे, उन लाइबल थे। यहाँ पर कर रहा है फोर्टी थाउजेंड का डिफ़ॉल्ट अगर डी, तो जैसे कि as per their proportions A के पास आएंगे यहाँ पर कि वो ए लाइबल होगा टेन थाउजेंड पे करने के, जबकि B and C fifteen thousand करेंगे, क्योंकि बी का जो आ, उसकी जो लाइबल था वो मतलब जितना उसने प्रोपोर्शन रखा था वो ट्वेंटी थाउजेंड था और सी ने फोर्टी थाउजेंड रखा था, इसलिए वो फिफ्टीन फिफ्टीन करेंगे और ए ने टेन रखा था इसलिए वो टेन करेगा। इस तरीके से फोर्टी थाउजेंड जो है यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट होंगे। इसके बाद लास्टली ए बी और सी यहाँ पर भी को श्योरिटीज़ हैं डी के अगेंस्ट में, और यहाँ ये लोग भी सेम वही वाला जो प्रोपोर्शन ऊपर चलता आ रहा है वही चल रहा है कि ए ने टेन थाउजेंड लिए हैं कि वो पेनल्टी उसकी पे करेगा इतने में, और बी ने ट्वेंटी थाउजेंड एंड सी ने फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। लेकिन यहाँ पर डी डिफ़ॉल्ट कर रहा है पूरे के पूरे सेवेंटी थाउजेंड की, जैसे कि ए ने टेन लिए, बी ने ट्वेंटी, थर्टी हो गए और सी ने फोर्टी, तो यहाँ सेवेंटी थाउजेंड हो गए। और डी ने उन मुकम्मल सेवेंटी थाउजेंड के एक्सटेंड का डिफ़ॉल्ट किया है, तो इसका मतलब यहाँ पर ए बी और सी जो भी उन्होंने डिफ़ॉल्ट अपनी पेनल्टी रखी थी अपनी बॉन्ड की वो पूरी पूरी यहाँ पर आ रही है, तो वो पूरा अपना जो भी उन्होंने बॉन्ड की अपनी पेनल्टी रखी थी मुकम्मल यहाँ पर पे करेंगे। पूरे सेवेंटी थाउजेंड की अगर डी ने डिफ़ॉल्ट किया है तो जैसे कि ए ने कहा था कि वो टेन थाउजेंड तक का करेगा वो टेन ही करेगा, बी ने ट्वेंटी कहा था और बी ट्वेंटी करेगा और सी ने फोर्टी कहा था तो सी फोर्टी करेगा। मतलब कि वो तीनों अपने जो भी उनकी एक बॉन्ड था मुकम्मल तौर पर यहाँ पे full penalty of bond जो है वो भरेंगे। तो ये था राइट्स ऑफ श्योरिटीज़। उम्मीद है आप सबको समझ आया होगा। इंशाअल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे और वो लास्ट होगी कॉन्ट्रैक्ट गारंटी की कि जो श्योरिटी की लाइबिलिटी डिस्चार्ज कब होती है और कब नहीं होती। तो उम्मीद है आप सबको समझ आया होगा। If you have any query you can ask in the comment box. जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।